जहां दूसरों से उमिद खप्प हो जाती है वहां से मोदी की गारंटी शुरू होती है नोटों की गड़ियां निकल रही हैं मैंनों तो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे देर देखे ही नहीं है पहली बार टीवी पे देखा क्या जार्खन कमाल कर रहा है मोदी ने उन गड़िवों की भी चिंता की है जिनके घर पहले बिजली कनेक्शन नहीं था सवभा की योजना से हां जनबाद में भी करीब एक लाख गरों में पहली बार मुप्त बिजली कनेक्शन लगा है इसलिए तो देश कह रहा है इसलिए तो देश कह रहा है जहां दूसरों से उमित खत्प हो जाती है वहां से मोदी की गारण्टी शुरू होती है नाथियों चार घंड के आप लोग मोदी की ऐसी अनेक गरण्ट्यों के गवा है जो बीते वर्षों में पूरी हुई है देवघर में चार घंड के दूसरे एरपोर्ट का सलान्या मैंने 2018 में किया था साल 2022 में इसके लोकारपण करने का आउसर भी आपने मुझे ही दिया साल 2018 में ही मैंने चार घंड के पहले एम्स की आधार दिला रखी दी और 2022 में इसका लोकारपण भी आपकी ये सेवक मोदी ने किया आज जारखन देश के उन राज्यों में है जहां रेलिवे का शत्त प्रतिशत बिजली करण हो चुका है जारखन को अब तक तीन आधुने मेड इन इंडिया पंदे भारत ट्रेने मिल चुकी है कुछ दिन पहले ही अम्रिद भारत स्टेशन योजना के तहर जारखन के 27 रेलिवे स्टेशनों के आधुनी करण पर काम सुनू हुआ है एक साथ सत्ताइस देशन पिजले सोजाल में ये काम नहीं हुआ होगा 25 फरवरी को ही चारखन में अस्पतानों से जुड़ी अनेक परियो जानाओ का चलान्याद भी दिया गया है चारखन में तेज विखास के लिए ये जरूरी है यहां कानून व्यवस्ता अच्छी हो शाजन प्रशाजन इमामदार हो लेकिन जब से यहां जे एमेम और कॉंग्रेस की परिवारबादी प्रश्टाचारी और तुष्टी करणवाली सरकार बनी है तब से सीतियां बहुत बिगडी है जे एमेम का मतलब हो गया है जम करके खाओ चार घंड में रंगदारी बढ़ती ही जा रही है तुष्टी करण के चलते गुष्पैट बढ़ती जा रही है और यहाँ जे एमेम कॉंग्रेस के नेताओं का एक ही काम रह गया है अपनी तीजोरियां भरने का इन लोगों ने जार घंड की जनता को लूट कर आपको लूट कर आपके पसीने की कमाई को लूट कर अपने लिए बेनामी संपत्यों के पहाड बना लिए आपने देखी हैं ना यहां किस तरह नोटों की गट्नियां निकल रही हैं मैं दो अपनी आखों से कभी नोटों के ऐसे डेर देखे ही देखें पहली बार तीवी पे देखा क्या चारकंद कमाल कर रहा हैं कोईले के डेर तो देखे से नोटों के टेर देख रहे हैं और अभी बाबु लालनी जो तबड़ीया बड़ा लंती है इसका भायों बहनों ये आपका पैसा है जारखन के गरीब आदिवाथियों का पैसा है ये आपका पैसा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए पैसा था इसे लूट लिया गया है क्या आप ऐसे लोगों को माप करोगे ऐसे लोगों को माप करोगे क्या ऐसी बेहिमानी जारखन में चलने दोगे क्या आपका रुप्या कोई लूट ले आपको मंजूर है ऐसे प्रस्टाचारियों के खिलाब कार्यवाई होनी चाहिए के नहीं होनी चाहिए उनकी जिन्दगी जेलों में जानी चाहिए के नहीं जानी चाहिए जो जन्ता का लूटा है वो लोटाना पड़ेगा ये मोदी की कारण्टी है आथियों जब मोदी ऐसे प्रस्टाचारियों पर एक्शन लेता है तब ये लोग तरह तरह के पाहने बताते हैं ये लोग चांज से भांग रहे हैं क्योंकि लोग अपने कारणा में चांते हैं जी एम एम और कंग्रेस ने आदिवासियों को सिर्फ और सिर्फ वोट बैंक ही समझा है चार घंबे इतने जनजातिये परिवार है इतने प्रतिभाशाली नवजबान है ये लोग उनको कभी आगे नहीं बढ़ाएंगे ये इसले नहीं कर पाते हैं तो कि परिवारबादी अपने ही परिवार की सोचते हैं जबकि मोदी जो भी कर रहा है वो आपके भविश्य के लिए कर रहा है आपके बच्चों के भविश्य के लिए कर रहा है आप मुझे बताईए ये जेमेम को चलाने वाले जो लोग है एक ही परिवार का हैग नहीं है एक ही परिवार का हैग नहीं है वो अपने बच्चों का भला करेंगे का अपने बच्चों का भला करेंगे उनको अपने बच्चों की चिंता है कि आपके बच्चों की चिंता है आपकी मेरे परिवार्जन है आपके बच्चों का भविश ये मारी कारण की है साथ्यों, खनवाद और आसपास का एक खेत्रा पुद्यम्यों और समिकों का छेत्रा है लेकिन बोदी आपके लिए जो भी योजना बनाता है ये इंडी गड़बंदन वाले उसका बिरोध करते हैं या फिर उसमें अडंगे डालते हैं कौरोना काल में हमने मुप्त राशन की योजना शुरू गी लेकिन इंडी गड़बंदन के लोग इसका भी विरोध कर रहे हैं इंडी गड़बंदन वाले चाहते हैं कि मुप्त राशन देने वाली योजना बंद कर दी जाएं आप मुझे बताएं भाई गरीब के घर का जूला चलता रहना चाहिए कि नहीं आप मुझे बताएं चूला चलता रहना चाहिए कि नहीं आप मुझे बताएं गरीब का बच्चा पेट भननने के बाद ही सोना चाहिए कि नहीं सोना चाहिए क्या गरीब की सेवा मोदी को करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए ये इंडी गट बंदन वाले इतना ही दबाव बनाले लेकिन न जुकने वाला है न हटने वाला है